मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं ट्रैफिक हवलदार।
नमस्कार। नमस्कार साहब। विचारा विचारा पूछा।
है? अच्छा देखिए, आप पर पहला आरोप यह है कि एक्सीडेंट के शिकार तो कॉलेज के स्टूडेंट्स भी होते हैं, तो फिर आप ये ड्राइव स्लो का बोर्ड हमेशा छोटे बच्चों के स्कूल के आगे क्यों लगाते हैं, कॉलेजेस के आगे क्यों नहीं?
बराबर है। कॉलेज में क्या है, बड़े बड़े बच्चों के साथ साथ बड़ी बड़ी लड़की लोग भी पढ़ती है, तो उधर ट्रैफिक ऑटोमेटिक स्लो होता है, तो उधर बोर्ड लगा के फायदा क्या है?
तो
बराबर है कि नहीं? बराबर है।
देखिए, आप पर अगला आरोप यह है कि आप सीट बेल्ट और बिना हेलमेट के गाड़ी चलाने वालों के प्रति बहुत ही ढिलाई बरतते हैं, ऐसा क्यों?
अरे बाबा, मैं कड़क हवलदार है, ऐसे लोगों के ऊपर ना मैं ताबड़तोड़ फाइन मारता है। अपन रसीद देवे नहीं देवे, फाइन मारता है।
देखिए, आप पर अगला आरोप भी बराबर है कि आप शराब पीकर गाड़ी चलाने वालों को सिर्फ चेतावनी देकर छोड़ देते हैं, आप उनके प्रति कोई सख्त कदम नहीं उठाते, क्यों?
चेतावनी दे के नहीं छोड़ता है मैं। हमारा आदमी लोग है ना, एक एक पैक बराबर चेक करता है। अगर दारू नकली है तो केस को फौरन ट्रांसफर करता है कंसर्न डिपार्टमेंट को, और अगर दारू असली है तो पूरा का पूरा बोतल हम कब्जे में ले लेता है। बराबर है।
मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में अपने इल्जामों के जवाब देने सीधे जेल से आए हैं अरुण गोली जी। अरुण जी, आप पर सबसे पहला आरोप यह है कि आपने अपने विपक्ष के नेता का भाड़े के हत्यारे मंगवाकर उनकी हत्या करवा दी।
ए, बोला कौन तेरे को? ये सब बोलता कौन है इसको? ए, मेरे को भाड़े के मानुस मंगवा के हत्या करवाने की कोई जरूरत नहीं, मैं हत्या स्वतः करता है।
आप पर अगला आरोप यह है कि आपने पार्लियामेंट में अपना बहुमत साबित करने के लिए विरोधी पक्ष के चार एमएलए का किडनैप करवाया था।
ते चार ना होते।
हैं?
चार नहीं बाबा, वो छह आदमी थे। मैं किडनैप कराया, कराना पड़ता है, क्या करेगा।
आप पर यह भी आरोप है कि आप वोटरों को अपने पक्ष में वोट डलवाने के लिए धमकाते हैं।
देखो, कोई कोई नेता लोग वोटर को पैसा खिलाता है, कोई कोई प्यार से समझाता है, कोई कोई दारू पिलाता है, कोई कोई ऐसा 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 हाथ जोड़ता है। मैं घोड़ा लेके कनपट्टी पे लगाता है, प्यार से समझाता है।
हमने ये भी सुना है कि आप पढ़ना लिखना नहीं जानते, अंगूठा छाप है।
ए, हो गया तेरा गब्बस, जास्ती ना है, नहीं तो मेरे पर एक इल्जाम और लगेगा, तेरा गला दबाने का। ये भी गायब, ये भी गायब, अभी मैं इधर क्या करेगा?
नमस्कार देवी और सज्जनों, लेट्स प्ले एबीसी। आज हमारे जो कंटेस्टेंट हैं, वैसे तो ये बाप एक्टर हैं, लेकिन लोग इन्हें कहते हैं नाना, और प्रोड्यूसर इनको अपनी फ़िल्म में लेने से करते हैं ना ना। प्लीज़ वेलकम नाना हटकर।
अच्छा है अच्छा है, अच्छी महफिल सजा रखी है। इधर मेरे पास फ़िल्म नहीं है, मुझे पैसों की ज़रूरत है। चल सवाल पूछ, मैं दूँगा जवाब, मैं दूँगा।
है, है, जास्ती नहीं बोलने का है। बसा तिकड़े। हाँ। सो नाना, पहला सवाल कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध दाढ़ी वाला कौन है? Options are A M F Husain, B Navjot Singh Sidhu, C मैं, या डी नाना हटकर।
बहुत सिंपल है। हुसैन साहब तो इंडिया में नहीं, पिद्दू मीडिया में नहीं, तुम करते हो सिर्फ़ सवाल और मेरे साथ है बवाल ही बवाल। <laughs> इसीलिए इसीलिए मेरा जवाब है डी, नाना हटकर। <laughs>
गलत जवाब। सही जवाब जो है सी अमिताभ बच्चन, क्योंकि आज मेरे पास तुमसे ज़्यादा दाम है, तुमसे ज़्यादा काम है, तुमसे ज़्यादा नाम है, बंगला है, पैसा है, बैंक बैलेंस है, गाड़ी है, और तुमसे अच्छी दाढ़ी है।
ए, भगवान ने मुँह दिया लगे सवाल पूछने हाँ? चल अब एक सवाल मैं तेरे से पूछता हूँ, बता मैं अपना सर क्यों पीटता हूँ बता। ऑप्शन ए मैं आधा पागल हूँ, ऑप्शन बी मेरे छोटे मगज पे मार लगी है, ऑप्शन सी मेरा ऊपर का माला खाली है, option D none of the above.
सही जवाब है बी, आपके छोटे मगज को मार लगी।
गलत जवाब। सही जवाब यह है बचपन में मेरे सर मुझे पीटते थे, इसीलिए मैं अब सर पीटता हूँ। <laughs>
सही जवाब अब मुझे बताना ही पड़ेगा। पीछे एक छोटा सा एक मगज होता है, उस मगज के चारों तरफ़ खून होता है। अब ये देखिए हिंदू का खून और ये देखिए मुस्लिम का खून, ये दोनों को मिक्स कर दिया। अब पता कैसे चलेगा कौन सा हिंदू का खून है, कौन सा मुस्लिम का खून है। और यहाँ कलम वाली भाई आती है, वो कहती थी आ गए आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने, और आ गए आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने के लिए।
ए, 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 ये मेरे को पागल कर देगा, ए, ये मेरे को पागल करना चाहता है, ए, ये मेरे को पागल कर देगा, ए, मैं जा रहा हूँ, ये मेरे को पागल कर देगा, ये हिंदू का खून, ये मुसलमान का खून, अरे जा रहा हूँ मैं, मुझे नहीं बनना करोड़पति।
हाय हाय देखिए, अरे ये चले क्यों गए भाई? नमस्कार देवी और सज्जनों, आइए हम और आप मिलकर खेलते हैं एबीसी। हमारे सामने जो हॉट सीट पर आने वाले हैं ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन हैं जनाब जहाज़ भट्ट। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। आइए बैठिए, बैठ जाइए। हाँ हाँ, तो जहाज़ साहब आप तैयार हैं?
जी हाँ बिल्कुल तैयार है।
ओके, आपके लिए पहला सवाल कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। पीसीबी का फुल फॉर्म क्या है? Options are A Pakistan cricket board, B पुराना क्रिकेट बोर्ड, सी फटीचर क्रिकेट बोर्ड या डी फालतू क्रिकेट बोर्ड।
लाहौल वाला कुवत सही ऑप्शन तो इसमें है ही नहीं।
सही जवाब है पाकिस्तान करप्ट बोर्ड।
सही जवाब सही जवाब भाई, बड़ा उम्दा खेल रहे हैं, बहुत बहुत मुबारक हो। अगला सवाल आपके लिए ये रहा। अगर आपको पाकिस्तान से हिंदुस्तान आना हो तो आप किस रास्ते से आएँगे? ए, पानी के रास्ते, बी, हवा के रास्ते, सी, रेल पटरी के रास्ते से, या डी, सड़क के रास्ते से?
खुफिया रास्ते से, जहाँ से हम अक्सर आते हैं और किसी को पता भी नहीं चलता। और ये जवाब बिल्कुल सही है, कंप्यूटर जी चेक कर लीजिए।
नहीं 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 नहीं, चेक करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, ये सही जवाब है। बड़ा उम्दा खेल रहे हैं भाई। जहाज़ साहब, आपके लिए अगला प्रश्न ये रहा। हेलो, हाँ जी, मैं एबीसी के सेट से बोल रहा हूँ। जी जी जी, अमिताभ बच्चन ही बोल रहा हूँ। जी हाँ, वो जहाज़ साहब हमारे सामने ही। रख दीजिए, रख दीजिए, रख दीजिए। देखिए, यहाँ पर कोई भी मैच फिक्सिंग या स्पॉट फिक्सिंग नहीं होती, नहीं होती।
देखिए, हम ऐसा कोई गेम ही नहीं खेलते जिसमें फिक्सिंग ना हो।
गेट आउट फ्रॉम हियर.
हम आज तक नहीं गए तो अब क्या जाएँगे?
हाँ।
दोस्तों, आज हमारे साथ हैं मशहूर राखी सावंत जी। आइए करते हैं उनसे कुछ चटपटी बातें। स्वागत है आपका। आ, राखी जी, आपको नहीं लगता आपकी हजार कोशिशों के बाद भी आप आइटम गर्ल से एक्ट्रेस नहीं बन पाई?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं कोई ऐसी वैसी मामूली आइटम गर्ल नहीं हूं, बल्कि महाभारत और रामायण के बाद इस देश में मैं पहली लड़की हूं जिसका स्वयंवर हुआ है, स्वयंवर हुआ है। मैं डरती नहीं किसी से, पूरी मीडिया के सामने बोलती हूँ, मैं डंके के चोट पे बोलती हूँ, मेरा स्वयंवर हुआ, सिर्फ मेरा।
राखी जी, अगर आपको दूसरा जन्म मिले तो आप अपने अंदर क्या बदलाव करना चाहेंगी?
अपना नाम बदलना चाहूंगी। जब कोई राखी कह के पुकारता है तो मुझे उसके अंदर एक भाई नजर आता है।
<clears throat> राखी जी, आप रक्षाबंधन पे किसको राखी बांधना चाहेंगी?
नेचुरली, नेचुरली मिक्का को। मिक्का की हरकतें देख के लगता है उसके घर में कोई माँ बहन नहीं है।
<laughs> राखी जी, आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा सपना क्या है?
मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा सपना है एक्टिंग में नोबेल प्राइज जीतना।
लेकिन एक्टिंग में तो नोबेल प्राइज मिलता ही नहीं है।
ओ जीसस, ये मैंने क्या कह दिया? तो क्या हुआ, तो क्या हुआ? यही तो मैं चाहती हूँ, जो किसी को ना मिला हो वो मुझे मिले।
आज हमारे साथ है हवलदार पीके घाग जी। आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत। स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
पीके घाग जी, आप हमें बताइए कि आप पुलिस में आए कैसे?
सिफारिश से, मतलब पहचान निकाल के।
नहीं नहीं, मेरा मतलब ये है कि आप पुलिस डिपार्टमेंट में भर्ती कैसे हुए?
ऐसा क्या, रिश्वत दे के।
खैर छोड़िए, आपकी सैलरी कितनी है?
मेरी सैलरी बोलेगा तो दस हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपया।
हाँ और मंथली खर्चा कितना है आपका?
मेरे को महीने में तीस से बत्तीस हज़ार रुपया माँगता है, कैसा भी।
तो बाकी के पैसे आप कहाँ से लाते हैं?
अरे मैडम, मैं आपको सैलरी बोला है, इनकम नहीं।
ओह, हमने काफ़ी गुंडे मवालियों से, बदमाशों से बातचीत की है और उन्होंने बताया कि वह पुलिस से बिल्कुल नहीं डरते। ऐसा क्यों?
अरे बाबा, गुंडे बदमाश से पूछा काई को? किसी शरीफ आदमी को पूछो, वो बराबर बताएगा कि पुलिस से कितना घबरता है, पुलिस का कितना खौफ है। फिर
आ, तो आप अपनी ड्यूटी में क्या करते हैं?
मैं सच बोलूं, मैं क्या अहिंसावादी है, मेरे को मारपीट ये वायलेंस पसंद नहीं। मुजरिम आता है ना, मैं ले दे के ताबड़तोड़ उधरी का उधरी लफड़ा खत्म करते हैं। फिर बराबर है ना?